पिता जी मैंने अभी तक सारा फल खाया है सेवाए एक फल के मैं वो फल खाना चाहता हूँ क्या आप ला देंगे पिता जी अवश बेटे अवश पहले तुम ये तो बता बेटे कि उस फल का नाम क्या है जरा मैं भी तो सुनू जी पिता जी उस फल का नाम है एपल मैं एपल खाना चाहता हूँ क्या आप ला देंगे पिता जी ये बात चील महराज अपने सेनापती को एपल लाने का आदेश देता है और कहता है इस तरह महराज के सेनापती एपल लाने निकल पड़ता है सेनापती पूरे जंगल में इधर उधर घूंता रहता है पर उसी कहीं भी एपल नहीं मिलता है तब चील सेनापती एक पेड़ पर बैठ जाता है और बोलता है पूरे जंगल में एपल ढोन ढोन कर ठक गया हूँ पर कहीं भी एपल नहीं मिल रहा अब मैं महराज को क्या बोलूँगा और महराज का बेटा अब क्या खाएगा ये सोचते हुए सेनापती चील महराज के महल की तरफ रवाना हो जाता है महल में आकर सेनापती बोलता है महराज मैंने पूरा जंगल छान मारा पर कढ़ी भी मुझे एपल लज़र नहीं आया ये बात सुनकर महराज को गुसा आ गया और बोला क्या बात कर रहे हो तुम सिनापती पूरी जंगल में एक भी एपल पेर नहीं है अब मैं अपने बेटे को क्या जवाब दोंगा उसे अगर पता चलेगा कि मैंने उसके लिए एपल का जुगार नहीं कर पाया तो वो गुसा हो जाएगा न महराज और सिनापती बात कर रहा होता है उसी दोरान महराज का बेटा आ जाता है और कहता है पिताजी एपल आये हैं या नहीं मुझे एपल देजिए खाऊंगा अरे मेरे बेटे गुसा क्यों करते हूँ दरसल बात ये है कि मैंने सिनापती को एपल लाने भेजा था उसने पूरे जंगल में छान मारा पर उसे कहीं भी एपल नहीं मिला नहीं पिताजी मैं कुछ नहीं जानता मुझे एपल चाहिए तो चाहिए अगर आपने मुझे एपल लाके नहीं दिया तो मैं इस महल से चला जाऊंगा सिनापती कुछ भी करके तुम एपल का जुगार लगाओ महराज ऐसा करते हैं पूरे जंगल में एलान कर देते हैं जिससे पूरे जंगल के पक्षियों को पता चल जाएगा कि महराज ने एपल लाने का आदेश किया है ऐसा करने से कोई ना कोई एपल का जुगार जरूर करेगा तो फिर तुम यहां खड़े खड़े क्या कर रहे हूँ जल्दी जाओ और पूरे जंगल में धिंडोरा पिटवा दो कि महराज का बेटा एपल खाना चाहता है जो भी एपल लाके देगा उसे ज्यादा से ज्यादा उपहार दिया जाएगा ठीक है महराज मैं अभी जाता हूँ और एपल खाना चाहता है अगर किसी के पास है या कोई भी अगर महराज को एपल देना चाहते है तो अभी जाकर महल में महराज से मिले एपल के बदले में उन्हें अन्हें कीमती पुरशकार दिया जाएगा सिनापती की बात टोनी और उसके बच्चों के कान तक पहुचती है तब टोनी का एक बच्चा बोलता है मा, मा, क्या आपने सुना? महराज ने पुरशकार देने की बात की है चलो मा, महराज के पास चलते हैं और पुरशकार लाते हैं अरे बेवकूफ, पुरसकार ऐसे ही थोड़ी देंगे, तुमने सुना नहीं, महराज का पुत्र एपल खाना चाहता है, जो भी महराज को एपल देगा, उन्हें पुरसकार मिलेगा ये बात सुनकर टोनी का बेटा बोला तो चलो ना मा, हम लोग एपल लेके चलते हैं, और पुरसकार लेके आते हैं लेकिन बेटा, एपल मिलेगा कहां, मुझे जहां तक पता है, इस जंगल में तो एक भी एपल का पेड़ नहीं मा, तो चलो ना महराज के पास, पूरी बात सुनके आते हैं ठीक है बेटा, पहले हमें पूरी सच्चाई मालूम करना चाहिए, चलो जाके मालूम करते हैं, कि आफिर बात क्या है तुनी और उनके बच्चे महराज के महल की तरफ रावाना हो जाते हैं धर्चील महराज के स्यनापती फिर एलान करता है ये बात उसी जंगल में रह रहे, तोते के कान में पहुचती है ये सोचकर तोता महराज के महल की तरफ रावाना होता है सेनापती का एलान उसी जंगल के दुष्ट कववा भी सुनता है अरे वाह, महराज पुरशकार देंगे, एलान सुनकर मजा ही आगया ऐसा करता हूँ, महराज के पास जाकर पूरी घटना पता करता हूँ ऐसा सोचकर कववा भी महराज के महल की तरफ रावाना हो जाता है कुछी देर में महराज के पास सभी पक्षी आ जाते हैं महराज, मैं पूरी बात समझा नहीं, आखिर बात क्या है? हाँ हाँ महराज, तोता ठेक कह रहा है, आखिर बात क्या है? देखो पक्षियो, मैं बिपत्ती में पढ़ गिया हूँ मेरा एक ही बेटा है और वह एपल खाना चाहता है मैंने अपने सेनापती को एपल लाने जंगल भेजा था उसने पूरे जंगल में च्छान मारा पर एपल उसे कहीं नहीं मिला एपल नहीं मिलने पर मेरा बेटा गुस्सा कर लिया तुम लोग कुछ भी करके एपल का जुगार लगाओ जो भी एपल लाकर देगा उसे ज्यादा से ज्यादा पुरसकार दिया जाएगा महराज हमें अब एपल कहां मिलेगा अगर मेरे पास एपल होता तो मैं आवश्य लाता महराज मेरे पास भी एपल नहीं है महराज मेरे पास भी नहीं है सभी पक्षी बात कर रहा होता है तभी महराज का बेटा आ जाता है और बोलता है पिता जी पिता जी एपल आये हैं देख रहे हो तुम लोग मेरा बेटा एपल खाने के लिए कैसे मुझे आगरा कर रहा है मेरे पास इतना धन दौलत होते हुए भी मैं अपने बेटे के लिए एपल नहीं ला पा रहा हूँ महराज की ये बात सुनकर टूनी महराज के बेटे को समझाते हुए बोलती है सुनो राजबुतर तुम बहुत बड़े धनवान के बेटे हो हर समय जित करना ठीक नहीं है सब कुछ हर समय पर नहीं मिल पाता हर चीज का एक समय होता है अगर आप मुझे एक महने का समय दे तो मैं तुम्हारे लिए मेरे खेत में एपल का पेड लगा कर उसमें एपल उगाऊंगी तब मैं तुम्हारे लिए एपल लाऊँ टूनी चडिया की मिठी मिठी बात सुनकर राजपुत्र ने कहा ठीक है आंटी आपके बात सुनकर मुझे बहुत अच्छा लगा अब मैं जब तब कुछ नहीं मांगूँगा मैं आपको एक महिने का समय देता हूँ आप मुझे एक महने के बाद एपल लाकर दोगी न आणटी जरूर आप बस एक महने का इंतिजार कीजिए इस तरह महराज के बेटे ने टूनी को एक महने का समय दिया वाह टूनी वाह तुमने तो मेरे बेटे को आसानी से समझा दिया कव्वा तब मनही मन कहता है अरे वा, टूनी तो बहुत चलाग है, ये तो खुद ही नाम लेना चाहती है, होने नहीं दूँगा तब कववा महराज से कहता है महराज, आप मुझे भी एक महने का समय दीजिए, मैं भी आपके बेटे के लिए एपल उगा कर लाओंगा ठीक है, तुम्हें भी समय दिया जाता है ये बात सुनकर दोता बोलता है महराज, तो फिर मैं क्यों बाकी रहूँ, मुझे भी एक महने का समय दीजिए, मैं भी आपके बेटे के लिए एपल उगा कर लाओंगा ठीक है, तुम तीनों को एक महने का समय दिया जाता है तुम तीनों एपल उगाओ, जिसका एपल मेरा बेटा पसंद करेगा, उसे इनाम दिया जाएगा ये बात सुनकर सभी पक्षी अपने अपने घोसले चले जाते हैं इधर टूनी और उनके बच्चे अपने खेत में हल चलाने लगते हैं खेत की जुताई हो जाने पर टूनी बोलती है सुनो मेरे बच्चो, महराज ने कहा है कि मुझे एक महने में एपल उगा कर ले जाना होगा अगर हमने एपल उगा कर दे दिया, तो हमें प्रसकार दिया जाएगा अन्य था, हमें सजा भी मिल सकती है इसलिए हमें बड़ी साफ धानी पुर्वक एपल का पेड उगाना होगा कोई गल्ती नहीं होनी चाहिए ठीक है मा, ऐसा ही होगा लेकिन मा, हम लोग एक महने में एपल कैसे उगाएंगे एपल उगने में तो हमें एक महने से ज्यादा समय लगेगा न तुर्म ठीक कह रहे हो बेटे हम लोग बारा माही एपल का पेड लगाएंगे बारा माही एपल का पेड जल्द ही बड़ा हो जाता है और फल देने लगता है ठीक है माँ हम लोग बाजार चलते हैं ऐसा कहते हुए टूनी अपने बच्चों के साथ बाजार की और बीज लाने चली जाती है कुछ देर के बाद टूनी बीज लेके आ जाती है और अपने खेत में बो देती है आर अपने गोसले में चली जाती है कुछ दिन बाद जब टूनी अपने खेत पर आती है तो छोटे-छोटे एपल के पेड उसे नजर आते हैं तब टूनी अपने बच्चों के साथ खेत की सिचाई करती है और समय समय पर उचित खाद भी डालती रहती है उधर तोटा भी खेत की जुताई करता है खेत की जुताई हो जाने पर तोटा बोलता है खेत तो जोद्या हूँ अब बाजार जाता हूँ और बारा माही एपल का पेड ले आता हूँ ये कहकर तोटा बाजार की तरफ चला जाता है कुछ देर बाद तोता एपल का बीज लेकर आता है बीज लाकर तोता अपने खेत में बो देता है और अपने घोसले में चला जाता है दो तिन दिन बाद जब तोता अपने खेत में आता है तो छोटे छोटे एपल की पेड देखता है तोता पूरे दिन अपने खेत में पानी डालने के बाद तोता अपने घोसले में चला जाता है अगले दिन जब तोता अपने खेत में वापस आता है तो वह देखता है कि सारा एपल का पीड ज्यादा पानी डालने की वज़े से गिर गया है यह देखकर तोता का मन खराब हो जाता है और वह रोने लगता है अरे रे ये क्या हो गया ओहो ज्यादा पानी देने की वज़े से पेड गिर गया है मुझे ज्यादा पानी नहीं देना चाहिए था उधर कववा भी अपने खेत की जुताई करता है खेत जुताई के बाद कववा बोलता है अब जाता हूँ और बाजार से बारा माही एपल का पेड़ ले आता हूँ ताकि जल्द से जल्द एपल का पेड़ बढ़ा हो जाए यह कहकर कवा बाजार की तरफ जाता है कुछ देर बाद कवा बीज लेकर आता है और कवा अपने खेत में बीज बो देता है बीज बोने के बाद कववा अपने गोसले में चला जाता है कुछ दिन के बाद जब कववा अपने खेत में आता है तो वह देखता है कि उसके खेत में छोटे छोटे एपल के पेड उग गए है तब कववा खुशी से बोलता है अरे बल्ले बल्ले मेरा एपल पेड उग गया है फिर कववा अपने खेट की सिचाई करता है कववा हर रोज उचित मात्रा में पानी तो डालता है लेकिन बुद्धू खाद नहीं डालता कुछ दिन बीथ जाने के बाद टूनी अपने बच्चों के साथ खेट पर जाती है त तब टूनी का एक छोटा बच्चा टूनी से बोलता है मा मा देख रही हो कितना एपल हुआ है मेरे बच्चों महराज ने एक महने का समय दिया था और कल एक महने पूरा होगा इसलिए कल सुबह महराज के पास एपल तोड़ कर ले जाएंगी ठीक है मा ऐसा कहकर टूनी और उसके बच्ची अपने घोसले चले जाते हैं और उधर कवा अपने खेत में आता है तो देखता है कि उसके खेत में बड़े बड़े एपल लगे हुए हैं तो कवा एपल को देखकर खुशी-खुशी कहता है अरे बल्ले-बल्ले मेरे पेड में एपल लगे हैं तब ही उसे टूनी और तोते के बारे में याद आता है कि टूनी और तोता ने भी तो एपल उगाया था तब कवा कहता है पहले जाते हैं और तोते के खेत में देखते हैं कि उसके खेत में एपल उगा है या नहीं यह कहकर कवा तोते के खेत की तरफ जाता है कुछ दिर बाद कवा तोते क के खेट में पहुंचता है तो देखता है कि तोते के खेट में एक भी एपल पीड नहीं है अरे ये क्या तोते की जबीन पर तो एक भी एपल पेड नहीं है मतलब तोता एपल उगाया ही नहीं अच्छा ही हुआ कि उसने एपल नहीं उगाया मेरे एक परती होगी तो गया काम स ऐसा कहकर उसे टूनी की याद आ जाती है चलो टूनी के खेत में देखते हैं टूनी के पेड में भी एपल हुआ है या नहीं ऐसा कहकर कव्वा टूनी के खेत की तरफ जाता है कव्वा टूनी के खेत में देखता है कि टूनी के खेत में अनेक एपल लगे हुए हैं वो एपल देखकर कहता है हाई हाई इसने तु अनेक एपल सुगा लिये कववा अपने दुष्ट बुद्धी से सोचता है एक काम करते हैं टूनी के एपल बाजार में बेच देते हैं कल सुबह सुबह सिर्फ मैं महराज के पास एपल ले जाएंगे तब दोता को भी पुरसकार नहीं मिलेगा और टुनी को भी पुरसकार नहीं मिलेगा सिर्फ मुझे ही पुरसकार मिलेगा ये कहकर कववा अपने घोसले में चला जाता है कुछ देर बाद कववा का एक बोरी ले आता है और उसके बाद एक एक करके सारा एपल तोड़ लेता है और बोरी में भरकर बाजार में बेचने चला जाता है और इधर टूनी महराज के पास एपल ले जाने के लिए अपने खेत में एपल तोड़ने आती है तो वह देखती है कि उसके पेड़ में तो एक भी एपल नहीं है जिससे टूनी उदास होकर बोलती है हाई हाई इतने सारे एपल कहा गए अगर मैं महराज के पास एपल लेकर नहीं गई तो वह बुरा मान जाएगा और गुसे में आकर मुझे सजा भी दे सकता है मा मत रोई ये चली हम लोग महराज से माफी मांग लेते हैं हम लोग बोलेंगे कि हमने एपल तो उगाया था पर जब हम लोग एपल तोड़ने गए तो वहाँ एक भी एपल नहीं था ये कहकर टूनी और उसके बच्चे महराज के दर्बार में जाने लगते हैं टूनी, तोता और कवा महराज के पास चले जाते हैं फिर कवा राजपुत्र से कहता है राजपुत्र मेरे एपल एक बार खाकर देखिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा तब राजपुत्र चील एक एपल उठा कर खाने लगता है तू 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 ये कोई एपल है ये तो मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा आपका एपल बहुत बेकार है कववा अंकल ये क्या कह रहे हो राजपुत्र मैं कितनी मेहनत से इसे उगाया है तब कववा को याद आया कि सिर्फ सिचाई करने से क्या होता है अगर समय पर अच्छे ढंग से खाद ही नहीं दिया हो मैं तो एपल उगाते समय खाद देना ही भूल गया एपल तो ठीक ठाक बड़ा हुआ लेकिन उसमें सौध ही नहीं आया और इधर महराज देखता है कि तोता उदास खड़ा है और उसके पास कोई भी एपल की टोकरी भी नहीं है तब महराज चील ने कहा क्या तोते तुम्हारा एपल कहा है महराज मैं अपने खेत में पाजार से भीज लाकर बोया था पर एक दिन सुबह सुबह मैंने देखा कि मेरे खेत में छोटे छोटे एपल का पेड हुआ है फिर मैं पूरा दिन पानी देकर अपने घोसले में चा गया अगले दिन मैं जब सुबह सुबह खेत में देखा तो मेरे सारे एपल पेड ज्यादा पानी देने की वज़े से मर गए है मुझे शमा करे महराज मैं आपके बेटे के लिए एपल नहीं ला पाया तभी चील महराज ने देखा कि टूनी एक कोने में रो रही है और उसके सामने एपल का कोई भी टोकरी नहीं है क्या हुआ टूनी तुम क्यों रो रही हो तुम्हारा एपल कहा है महराज मैं बहुत दुखी हूँ क्योंकि मैं एपल ना ला सकी क्यों टूनी क्या तुम अपने बच्चू के साथ मिलकर सारे एपल खाली है देखो कवा भाई मजाक मत करो मैंने एपल होगाई थी पेड में अच्छे अच्छे एपल भी लगे थे लेकिन जब मैं सुबह सुबह अपने खेट पर गई तो वहाँ पेड तो थे पर उस पर एक भी एपल नहीं था इसलिए मैं एपल नहीं ला सकी जूट मत बोलो टूनी तोते की बात तो सच लगता है क्योंकि उसका पेड बड़ा होने से पहले ही नश्ट हो गया किन्तु तुम्हारे पेड में एपल भी लगा था पर अब कह रही हो कि पेड है पर एपल नहीं है एपल गया कहां तुम्हें याद है न टूनी तुमने अपन पेड पर फिर से एपल फलेगा तो मैं एपल ले आऊंगी मुझे और कुछ दिनों का समय दीजिया महराज पिता जी आपने तोता कववा और टूनी तीनों को एक साथ एपल उगाने कहा था इस बार तोता ने तो एपल उगा ही नहीं पाया कववा ने उगाया पर उसमें सुरी हो गया इसलिए टूनी को एक बार फिर से एपल लोगा लेकर दिया जाए उसका एपल टेस्ट करने के बाद ही उसे सजाय अफंव पुरूषकार दिया में बेच आऊंगा पुरसकार तो मुझे ही लेना होगा फिर कवा पोता और टूनी सब अपने अपने घोसले में चले जाते हैं तूनी अपने घोसले में आकर सोचती है कुछ दिनों बाद मेरे एपल पेड़ में एपल फलेगा अगर तब भी एपल चोरी हो गया तो महराज त समझ में ही नहीं आ रहा मां मैंने सुन आ है इस जंगल में एक सियार रहता है जो बहुत बद्धि मान है चलो मां उस सियार के पास उससे कुछ बुद्धी लाते हैं जिससे च्वर को पकड़ा जा सके चलो बेटा वह सियार रही के उस पार रहता है ऐसा कहकर टूनी अपने बच्चों के साथ उस सियार के पास जाने लगती है सियार के मांद के पास जाकर टूनी एक पेड़ पर बैठ जाती है और बोलती है टूनी की आवाद सुनकर शियार अपने मांद से बाहर आता है क्या बात है टूनी यहां क्यों आई हूँ सब ठीक तो है ना सियार भाई मैं बड़ी विपत्ती में फस गई हूँ कौन सी विपत्ती में टूनी कुछ दिन पहले मैंने एपल उगाया था एपल अच्छी तरह फला भी था एक दिन सुबह जब हम एपल तोड़े अपने खेत में गई तो खेत में पेड तो थे पर उसमें एक भी एपल नहीं था पता नहीं किसने चुराया होगा अब बात यह है कुछ दिन बाद मेरे खेत में फिर से एपल फलेगा इसलिए हम लोग आप से बुद्धी लेने आए हैं ताकि अगली बार कोई मेरा एपल ना चुरा सके जब कुछ दिनों बाद तुम्हारे पेड में एपल फलेगा तो तुम पेड में जाल बिछा देना ताकि जब कोई एपल चुराने आए तो जाल में फस जाए ठीक है भाईया मैं ऐसा ही करूंगी इस परकार टूनी शियार की बुद्धी लेकर अपने घोसले में चली जाती है फिर कुछ महने बाद टूनी के पेड में एपल फलते हैं तब उसका बेटा बोलता है मा सियार अंकल ने कहा था कि जब अगले बार तुम्हारे पेड में एपल लगे तो जाल बिछा देना चलो मा जाके जाल लाते हैं और बिछा देते हैं ठीक है बेटा यह कहकर टूनी के दोनों बच्चे जाल लाने चले जाते हैं दोनों बच्चा जाल लेकर आजाता है और टुनी सभी एपल पेड़ पर जाल बिजा देती है और फिर वे तीनों अपने घोसले में वापस चले जाते हैं इधर कवा बोलता है अनेक दिन हो गया है अब मैं टुनी के खेट में जाता हूँ और देखता हूँ कि उसके पेड़ में एपल लगा है या नहीं अगर एपल लगा होगा तो फिर से तोड़कर बाजार में बेचाऊंगा और महराज से पुरशकार मैं ही लूँगा यह कहकर कवा टुनी के खेट की तरफ चला जाता है हाई हाई फिर से तोणी ने एपल उगा लिया अभी जाता हूँ और घोंसले से बोरिया लाता हूँ और सभी एपल तोड़कर बेच आता हूँ यह कहकर कववा अपना गोसला चला जाता है कुछ देर बाद कववा बोरियां लेकर वापस टूनी के खेट पर आता है हा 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 टूनी मैं तो तुम्हें पुरिशकार लेने नहीं दूँगा अब मैं तुम्हारे पेड़ से सभी एपल तोड़कर बाजार में बेचाऊंगा कववा बोरी तो लेकर आया पर वे लाठी लाना भूल गया था जिससे वो एपल तोड़ता हाई हाई मैं तो लाठी लाना ही भूल गया अब मैं एपल किस से तोड़ूंगा अरे मैं लाठी क्या करूंगा मैं तो उड़ उड़ कर भी एपल तोड़ सकता हूँ ये कहकर कववा जैसे ही उड़ कर एपल तोड़ने जाता है वह जाल में फंस जाता है और बोलता है अरे मैं कहां फंस गया मैं तो उड़ नहीं पा रहा हूँ मुझे कोई बचाओ इस तरह कवा पूरी रात जाल में फसा ही रहा अगले दिन सुबह सुबह टुनी और उसके बच्चे अपने खेत में आते हैं तो वे देखते हैं कि कवा एपल के पेड में फसा हुआ है अरे कवा भाई मतलब आपने मेरा एपल चोरी किया था देखो ममा कवा अंकल कितना दिश्ट है फिर टुनी अकेली महराज चील के दरबार में चली जाती है और वहां से महराज और उनके सभी सेनापतियों को बुला कर ले आती है सभी आकर देखते हैं कि एपल के पेड में वह दुष्ट कवा फसा हुआ है देखिये महराज मेरा एपल कवा भाई नहीं चुराया था क्या रे कवे तुने ही टुनी का एपल चोरी किया था जी महराज मुझे माफ कर दे महराज तुम्हें कोई माफी नहीं मिलेगा क्यूंकि तू बहुत दुष्ट है तुम्हारी सजा ये है कि तू इस जंगल में ही नहीं रह सके सिनापती कवा इस जंगल में ना रह सके इसे मार मार कर इस जंगल से निकाल दो सिनापती कवा को मारने लगता है फिर कवा जंगल से भाग जाता है और राजपुत्र कहता है टूनी आंटी आपने मुझे एपल नहीं खिलाया एक एपल तोड़कर मुझे दो देखते हैं कैसा लगता है ये सुनकर टूनी एपल को तोड़कर राजपुत्र को देती है वाह क्या एपल है क्या मसेदार एपल है पापा टूनी आंटी का एपल क्या मसेदार है टूनी आंट प्रसकार पाने के लायक है। फिर महराज चील टूनी को अपने दर्बार में ले जाकर अनेयक स्वर्ण मुद्राएं देती है। इस कहानी से हमें यह सिख्षा मिलती है कि हमें कभी भी किसी से इरशिया नहीं करना चाहिए। नहीं तो इरशिया करने वालू का अंत बुरा ही होता है। दोस्तो वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लायक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ ही साथ बेल के आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी आने वाल कहानियों का नोटिफिकेशन आपको त्रंत मिले आज के लिए इतना ही दोस्तों फिर मिलेंगे अगले कहानी में तब तक के लिए शुक्रिया